नमस्कार साथियों, hindi netshala चैनल में आप सभी का पुनः हार्दिक अभिनंदन है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अपने इस चैनल पर हम हिंदी की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं और सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए प्रैक्टिस बुक हम सॉल्व कर रहे थे, किंतु इसके मध्य में ही हमने Rpsc1stgrade की जो रचनाएँ निर्धारित हैं उनकी अलग से एक प्लेलिस्ट तैयार की है। उसी प्लेलिस्ट में के अंतर्गत दो रचनाएँ उपलब्ध नहीं थी। एक था यही सच है कहानी, जो मैंने कल कंप्लीट करवा दी आपको मनु भंडारी जी की। दूसरी रचना है शिरीष के फूल। शिरीष के फूल यह निबंध हजारीप्रसाद द्विवेदी जी द्वारा रचित है। यह हजारीप्रसाद द्विवेदी जी के निबंध संग्रह कल्पलता में संग्रहित है। वर्तमान में एनसीईआरटी कक्षा बारहवीं की पुस्तक आरोह के अंतर्गत भी यह लगा हुआ है, आरोह भाग दो के अंतर्गत भी यह निर्धारित है। शिरीष के फूल का सारांश तो मैं आपको नहीं बता रही हूँ, मैं पूरा निबंध प्रस्तुत करूंगी। हजारीप्रसाद द्विवेदी से प्रतियोगी परीक्षाओं में एक बेहद इंपॉर्टेंट लाइन पूछी जाती है, इसमें दी हुई है, मैंने देखा तो मैं पढ़कर आपको सुना दे रही हूँ। हजारीप्रसाद द्विवेदी की प्रसिद्ध पंक्ति है कि मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। जो वागजाल मनुष्य को दुर्गति, हीनता और परमुखापेक्षिता से बचा ना सके, जो उसकी आत्मा को तेजोदीप्त न बना सके, जो उसके हृदय को पर दुख कातर और संवेदनशील ना बना सके, उसे साहित्य कहने में मुझे संकोच होता है। अब आप ये समझिए कि शिरीष के फूल निबंध से पूर्व आपको ये पंक्तियां क्यों लिखी हैं, क्यों यहाँ पर सुनाई हैं। पहली वाली तो आप रट लीजिएगा, पेपर में पूछी जाती है किसकी पंक्ति है कि मैं साहित्य को मनुष्य के हृदय की तरफ से देखने का पक्षपाती हूँ। क्या है पुनः देख लेते हैं। मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ। एक तो आपको ये याद करनी है, क्यों लिखी है ये मैं आपको इसको जब व्याख्या करूंगी निबंध को तो इसके मध्य में आपको बता दूंगी। इस निबंध को पढ़ने के बाद फिर हम प्रैक्टिस सेट्स पे पुनः लौट आएंगे। शिरीष के फूल हजारीप्रसाद द्विवेदी जी लिखते हैं कि यहाँ बैठ के एक जहाँ बैठ के यह लेख लिख रहा हूँ उसके आगे पीछे दाएं बाएं शिरीष के अनेक पेड़ हैं। चलिए मैं आपको शिरीष के पेड़ का चित्र दिखा देती हूँ। ये इस बुक में दिया हुआ है, आरओ में शिरीष का पेड़ है, घना छाएदार, बहुत तो नहीं दिया लेकिन आपने आसपास देखा ही होगा। शिरीष के अनेक पेड़ हैं। जेठ की जलती धूप में जबकि धरित्री निर्धूम अग्निकुंड बनी हुई थी, शिरीष नीचे से ऊपर तक फूलों से लद गया था। धरित्री यानी धरती, निर्धूम अग्निकुंड यानी बहुत तेज जेठ की तपती दोपहरी में तब ऊपर से नीचे तक कैसा है, फूलों से लद गया था। कम फूल इस प्रकार की गर्मी में फूल फूल सकने की हिम्मत करते हैं, फूल ही नहीं पाते, यानी वो फूल नहीं बन पाते, कलियां ही जल जाती हैं इतनी गर्मी से। तो बहुत कम पेड़ ऐसे हैं जो फलते फूलते हैं। कर्णिकार और आर, आरगवद अमलतास की बात मैं भूल नहीं रहा हूँ, क्योंकि लोग कहेंगे कि अरे अमलतास भी तो फूलता है गर्मी में, तो द्विवेदी जी कहते हैं कि वो बात मैं भूल नहीं रहा हूँ, वे भी आसपास बहुत हैं, लेकिन शिरीष के साथ आरगवद की अर्थात अमलतास की तुलना नहीं की जा सकती। वो पंद्रह बीस दिन के लिए फूलता है बसंत ऋतु के पलाश की भांति। कबीरदास को इस तरह पंद्रह दिन के लिए लहक उठना पसंद नहीं था। यह भी क्या कि दस दिन फूले और फिर खंकड़ के खंकड़, दिन दस फूला फूल के खंकड़ बहा भया पलास। कालिदास जी क्या कहते हैं, वो सॉरी कबीरदास जी क्या कहते हैं कि ऐसे जो दस दिन को कहते हैं ना, चार अपने अगर आ, सामान्य भाषा में अगर अपन कहें देसी भाषा में तो क्या कहते हैं अपन, आ, क्या कहते हैं अपन, चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात, तो वो उसके उसको पसंद नहीं करते थे। ऐसे दुमदारों से तो लंडूरे भले, फूल तो है शिरीष। लंडूरे शब्द का अर्थ आप लंडूरे होता है बिना पूंछ वाला, बिना पूंछ वाला होता है ना, ऐसे दुमदारों से तो जो ऐसी पूंछ हो जिनके पूंछ होती है ना, पुरुषों में जैसे मूछ वाले होते हैं ना, जैसे पुरुषों की बात करें तो जिनके मूछ होती है, पहले मानते थे कि वो काफ़ी वो होते हैं, जिनके मूछ नहीं होती वो खराब होते हैं ये वो, तो ऐसे जैसे पूंछ वालों की होती है ना, पशु पक्षियों में पेड़ों की बात करें तो पूंछ वाले सुंदर जिनके पर हैं या उनसे तो लंडूरे ही भले, फूल तो है शिरीष। बसंत के आगमन के साथ लहक उठता है, आषाढ़ तक जो निश्चित रूप से मस्त बना रहता है, मन रम गया तो भरे भादों में भी निर्घात फूलता रहता है। अब प्रश्न अगर आ जाए तो कि ये कब फूलना प्रारंभ करता है, तो इसका प्रारंभ तो लहक उठना तो प्रारंभ होता है बसंत से, आषाढ़ में भी यह रहता है, फलता फूलता है, और मन करे तो भादों में भी फूलता रहता है। जब उमस से प्राण उबलता रहता है और लू से हृदय सूखता रहता है, एकमात्र एकमात्र शिरीष कालजयी अवधूत की भांति जीवन की अजेयता का मंत्र प्रचार करता रहता है। यद्यपि अब देखिए यहाँ पर आया अवधूत क्या होता है, अवधूत होता है मुख्यतः तो वैसे सरल शब्दों में तो साधु मान लीजिए, संत, जो सांसारिक जो मोह माया है ना इनसे ऊपर उठ गया है संसार में रहकर ही। ऐसा नहीं है कि जाके पर्वत पे जाके उसने संन्यास ले लिया, उसकी बात नहीं, जो हमारे बीच में रहकर भी माया मोह प्रपंच छल पाप इनसे दूर है, वो क्या है, अवधूत है।
है ना, वो कौन है? अवधूत है। तो अवधूत की भांति जीवन की अजयता का मंत्र प्रचार करता रहता है कि जीवन अजय है, एकमात्र सत्य है मृत्यु। यद्यपि कवियों की भांति हर फूल पत्ते को देखकर देखकर मुग्ध होने लायक हृदय विधाता ने नहीं दिया है, पर नितांत ठूठ भी तो नहीं हूँ। शिरीष के पुष्प मेरे मानस में थोड़ा हिल्लोल ज़रूर पैदा करते हैं। तो हजारीप्रसाद द्विवेदी जी ये मानते हैं कि वो बहुत अच्छे कवि नहीं है, लेकिन ठूठ भी नहीं है, सरस तो है ही ना। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं। देखिए हजारीप्रसाद द्विवेदी जी की जो का जो रिसर्च वर्क था, जो पीएचडी थी, वो कबीर दास जी पे थी। बहुत अच्छे से इन्होंने कबीर दास को पढ़ा है, उन पे रिसर्च किया है, इसीलिए समय समय पर उनके उदाहरण ये जो है प्रस्तुत करते रहते हैं, उनके उदाहरण वो प्रस्तुत करते रहते हैं। शिरीष के वृक्ष बड़े और छायादार होते हैं। पुराने भारत का रईस जिन मंगलजनक वृक्षों को अपनी वृक्ष वाटिका की चार दीवारी के पास लगाया करता था, उनमें एक शिरीष भी है। बृहत संहिता तेरहवें अध्याय के पचपनवें श्लोक में यह दिया हुआ है। अशोक, अरिष्ट, पुन्नाग और शिरीष के छायादार और घन घनस्मरण हरितिमा से परिवेष्टित वृक्ष वाटिका ज़रूर बड़ी मनोहर लगती है। परिवेष्टित यानी चारों तरफ़ से घिरी हुई वृक्ष वाटिका, यानी उनकी जो बगिया थी, बगीचा था, बहुत मनोहर लगती होगी। वात्स, अब देखो इन्होंने बृहद संहिता भी पढ़ी है। फिर वात्सायन ने काम सूत्र में बताया है कि वाटिका के सघन छायादार वृक्षों की छाया में ही झूला, प्रेक्षा दोला लग, प्रेंखा दोला लगाया जाना चाहिए। यद्यपि अब इन्होंने वात्सायन का काम सूत्र भी पढ़ा है और उसके बाद ये कह रहे हैं कि यद्यपि पुराने कवि बकुल के पेड़ में ऐसी दोलाओं को लगा देखना चाहते थे, पर शिरीष भी क्या बुरा है। डाल इसकी अपेक्षाकृत कमज़ोर ज़रूर होती है, पर उसमें झूलने वालियों का वज़न भी तो बहुत ज़्यादा नहीं होता। कवियों की यही तो बुरी आदत है कि वज़न का तो एकदम ख्याल ही नहीं रख करते। मैं तुंदिल नरपतियों की बात नहीं कर रहा हूँ, बेचाहें तो लोहे के पेड़ बनवा ले। तुंदिल दलपतियां ने नरपतियां ने मोटी तोंद वाले राजा, मोटे मोटे। शिरीष का फूल संस्कृत साहित्य में बहुत कोमल माना गया है। अब यहाँ पे संस्कृत साहित्य का भी अध्ययन उन्होंने किया तो उसमें से भी ये देख रहे हैं। देखिए जब भी निबंध लिखते हैं ना, तो जब आप किसी राइटर को पढ़ते हो, छोटी छोटी चीज़ें देखा करिए कि उसके ज्ञान का विस्तार, वो ये इतनी सुंदर रचना लिखने में ये लोग कैसे समर्थ हो। हम चार तुकबंदी करके अपने आप को आ, सोचते हैं बड़े हम मतलब शेर व शायरी करने वाले, थोड़ी सी तुकबंदी कर, इन्हें देखिए कितना पढ़ा है। अब संस्कृत साहित्य में देखिए शिरीष के फूल का वर्णन जहाँ जहाँ आया वो सारी बातें इन्होंने अपने निबंध में लिखी हैं।
शिरीष का फूल, शिरीष का फूल संस्कृत साहित्य में बहुत कोमल माना गया है। मेरा अनुमान है कि कालिदास ने यह बात शुरू शुरू में प्रचार की होगी। उनका इस पुष्प पर कुछ पक्षपात था, मेरा भी है। उनका नेगेटिव में था, कालिदास ने ज़्यादा महत्व नहीं दिया शिरीष को, उनको लगता था कि ये बहुत कोमल पेड़ है और हजारीप्रसाद द्विवेदी ने इसलिए पक्षपात है कि बहुत ज़्यादा महत्व दिया है। तो कालिदास जी कह गए हैं कि शिरीष पुष्प केवल भौरों के पदों का कोमल दबाव सहन कर सकता है, पक्षियों का बिल्कुल नहीं। पदम सहित भ्रमरस्य पेलवम शिरीष पुष्पम न पुनः पत्रितृणाम। अब मैं इतने बड़े कवि की बात का विरोध कैसे करूं? सिर्फ विरोध करने की हिम्मत न होती तो भी कुछ कम बुरा नहीं था, पर यहाँ तो इच्छा भी नहीं है। यानी उनका उद्देश्य यहाँ पर कालिदास का विरोध करना नहीं है, उन्होंने तो अपनी बात कह दी शिरीष के पक्ष में। खैर, आगे द्विवेदी जी लिखते हैं कि मैं दूसरी बात कह रहा था कि शिरीष के फूलों की कोमलता देखकर परवर्ती कवियों ने समझा कि उसका सब कुछ कोमल है। यह भूल है। उसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते। नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते। एक सेकंड रुकेगा बेटा, आप मिट्ठुओं को उधर ले जाओ, ये आवाज करते हैं, वहां ले जाओ, फोल्डिंग बिछा लो उधर, उस पर खेल लो। इसके फल इतने मजबूत होते हैं कि नए फूलों के निकल आने पर भी स्थान नहीं छोड़ते। जब तक नए फल पत्ते मिलकर धकिया कर उन्हें बाहर नहीं कर देते तब तक वे डटे रहते हैं। बसंत के आगमन के समय जब सारी वनस्थली पुष्प पत्र से मरमरित होती रहती है, शिरीष के पुराने फल बुरी तरह खड़खड़ाते रहते हैं। मुझे इनको देखकर उन नेताओं की बात याद आती है जो किसी प्रकार जमाने का रुख नहीं पहचानते और जब तक नई पौध के लोग उन्हें धक्का मारकर निकाल नहीं देते तब तक जमे रहते हैं। तो शिरीष के पुष्प के माध्यम से यहाँ पर हजारीप्रसाद द्विवेदी जी क्या कह रहे हैं, कहीं ना कहीं जीवन के के पक्ष में हमें अच्छे उपदेश दे रहे हैं कि समय रहते ही हमें जीवन की दिशा, मतलब ना समय की दिशा को पहचानना चाहिए और समय रहते ही अपनी जो आगामी पीढ़ी है उसको सिखाते हुए, उत्तरदायित्वों को उनके ऊपर डालते हुए थोड़ा सा खुद को दूर हटा लेना चाहिए, है ना। और हमारे भारतीय समाज में तो देखिए चार आश्रमों की व्यवस्था है। 25 साल तक विद्यादान करिए, 25 से 50 तक गृहस्थ, 50 से 75 तक वानप्रस्थ, जहां आप अपनी आगामी पीढ़ी को तैयार करते हैं, उनको दिशा निर्देश दीजिए, लेकिन जिम्मेदारियां त्याग दीजिए। और 75 के बाद तो सीधा संन्यास। संन्यास का अर्थ ये नहीं है कि आप जाके वन में रहो, संन्यास का मतलब ये है कि ये जो पारिवारिक जिम्मेदारियां इन सबसे स्वयं को दूर करके ईश्वर में ध्यान लगा दो। लेकिन सब लोग ऐसा नहीं करते। अब आप लोगों को हंसी आएगी, लेकिन मेरे चैनल से बहनें बहुत ज़्यादा जुड़ी हैं। बेटा थोड़ा सा पानी डाल लो यहाँ पर। मेरी बहनें थोड़ी सी ज़्यादा जल्दी जुड़ी हुई हैं, भाई लोग भी इस चीज़ को जानते हैं। देखिए, सबसे ज़्यादा समस्या कहाँ रहती है? जो देखते हैं ना समाज में तनाव की स्थिति, सास और बहू के जो संबंध है उनमें जो तनाव है वो यही हजारीप्रसाद द्विवेदी वाला तनाव है कि जो पुरानी पीढ़ी है वो आगामी पीढ़ी को अधिकार नहीं देना चाहते, और जो दे देते हैं समय से, जो उनको एक समय तक तैयार करते हैं, अच्छा बुरा सिखाते हैं, दिशा निर्देश देते हैं और साथ में प्रेम से रहते हैं, वो माँ बेटी के जैसा उनका रिश्ता हो जाता है। लेकिन अधिकांश तक होता क्या है कि यहाँ पर सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी नब्बे अस्सी साल मान लीजिए कलयुग है, सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी साल की उम्र हो जाती है, लेकिन जो सास सासें हैं वो शादी तो कर लेती हैं बेटा की, लेकिन बेटा को मतलब इस तरीके से करती हैं कि जैसे वो बिल्कुल उनका ही हो। अब जो अपना घर बार सब कुछ छोड़ कर आई है वो भी तो उसी के ऊपर आई है। तो जब ये इस चीज़ को नहीं समझते पुरानी, तो फिर वो टकराव की स्थिति। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि बहुएं सारी अच्छी होती हैं और सासें बुरी होती हैं, वो वो ये बात मैं नहीं कर रही हूँ। यहाँ जो हजारीप्रसाद द्विवेदी जी कह रहे हैं उसके संदर्भ में। अब इन बहुओं को लेट अधिकार मिले हुए हैं, क्योंकि सत्तर अस्सी साल तक की जब सासें होती हैं तो पचास साठ चालीस पैंतालीस पचास तक इन्हें भी अधिकार नहीं मिलते। फिर जब इनके बच्चों की शादी होती है तो अब इनको अधिकार नहीं मिले तो ये भी सुख लेना चाहती हैं, ये भी अपनी बहुओं के साथ वैसा ही व्यवहार करते हैं। आपने सुना होगा ना, हमारी सास तो ऐसे करती थी, हम तो ऐसे करते थे, ऐसे रहते थे, ये सारी चीज़ें का, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने अपने जीवन में उस घुटन को, उस परेशानी को और कहीं ना कहीं उस दबाव को झेला है, है ना। ऐसे रखते थे, रखते ना कि जैसे नौकरानी आ गई घर में, तो वो अपनी आगामी पीढ़ी को, तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी दर पीढ़ी चलता रहता है। तो जो लोग समय रहते अपने अधिकारों का त्याग नहीं करते, फिर नई पीढ़ी क्या है, उन्हें धकिया कर जबरदस्ती उनसे वो अधिकार छीन लेती है और फिर मान सम्मान खोकर उन्हें अधिकार देने पड़ते हैं। और जिन परिवारों में सामंजस्य होता है, जिनके बड़े बूढ़े समझदार होते हैं, उनको सेवा भी बहुत मिलती है। और अगर आगामी पीढ़ी आपकी समझदार है तो और चीज़ें बेहतर तरीके से काम मतलब होता रहता है, संबंधों में बेहतरी बनी रहती है। जब तक उन्हें धक्का मारकर निकाल नहीं देते तब तक जमे रहते हैं। मैं सोचता हूं कि पुराने की यह अधिकार लिप्सा क्यों नहीं समय रहते सावधान हो जाती। जरा और मृत्यु ये दोनों ही जगत के अति परिचित और अति प्रमाणिक सत्य हैं। जरा यानी बुढ़ापा और मृत्यु तो है ही। तुलसीदास ने अफसोस के साथ इनकी सच्चाई पर मुहर लगाई थी। क्या कहा था रामचरितमानस में? धरा को प्रमाण यही तुलसी, जो फरा सो झरा, जो बरा सो बुताना। जो फला है, जो फलीभूत हो रहा है, वो झड़ेगा भी।
मैं शिरीष के फूलों को देखकर कहता हूँ कि क्यों नहीं फलते ही समझ लेते हैं कि बाबा झड़ना भी निश्चित है, सुनता कौन है। महाकाल देवता सपा सब कोड़े चला रहे हैं। काल मृत्यु, बेटा ये फिर कचरा करेगी झाड़ू से। एक सेकंड रुकिएगा, आप दोनों बेटा मेरे को डिस्टर्ब कर रहे हो, मैं दो तीन बार आपको समझा चुकी हूँ, आप प्लीज यहाँ से चले जाओ। शिरीष के फूलों को देखकर मतलब जो काल देवता है वो सपा सप कोड़े चला रहा है, जीर्ण और दुर्बल झड़ रहे हैं। अब अब वर्तमान में देखें, कलयुग में देखें तो जब नौकरी नहीं पा मिल पा रही, बेरोजगारी इतनी है, परीक्षाएँ समय पर नहीं हो रही, फिर घर की टेंशन्स, प्रेशर, तो इतना प्रेशर है। काल तो सपा सब झोड़ कोड़े चला रहा है, समय तो चला ही जा रहा है, जीर्ण और दुर्बल जो है वो झड़ रहे हैं। जिनमें प्राण कण थोड़ा भी ऊर्ध्वमुखी है वे ही टिक पाते हैं। दुरंत प्राण धारा और सर्वव्यापक कालाग्नि का निरंतर संघर्ष चल रहा है। कालाग्नि का और हमारी प्राण धारा का संघर्ष तो चल ही रहा है ना कि कठिन परिस्थितियों में कैसे स्वयं को जीवित रख रहे हैं। जिनके माँ बाप अच्छा कमाते हैं, अच्छे घर हैं, वो तो बड़े बड़े कोचिंगों में पढ़ रहे हैं और उनका खर्चा भी घर से आ रहा है। लेकिन जो जो जिनके पास आर्थिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं है वो कितना संघर्ष कर रहे हैं, उनके लिए नौकरी कितनी जरूरी है। तो निरंतर संघर्ष चल रहा है ना प्रकृति में और मनुष्य में। वही कह रहे हैं, मूर्ख समझते हैं कि जहां बने हैं वहीं देर तक बने रहें तो काल देवता की आंख से बच जाएंगे। भोले हैं वे। हिलते डुलते रहो, स्थान बदलते रहो और आगे की ओर मुंह किए रहो तो कोड़े की मार से बच भी सकते हो। जमे की मरे, बहता पानी रमता जोगी कहा भी जाता है ना। इन लोगों को क्या लगता है कि हम तो हमेशा ही ऐसे ही रहेंगे और इस तरीके से हम कभी बूढ़े नहीं होंगे। सासों के भी देखा है ना आपने। अब ये घर गृहस्थी के उदाहरण से ही समझेंगे, क्योंकि वो एक उदाहरण ऐसा लेना चाहिए ना जो सब जिसको जानते हो। वो मतलब बहुओं के साथ ऐसे बिहेव करती हैं कि वो हमेशा ही जवान रहेंगी, जब तक उनके हाथ पैरों में ताकत होती है ना सासों के, तब तक तो वो अपनी बहुओं के प्राण लेने, प्राण तो नहीं ले पाती लेकिन कुछ कोर कसर भी नहीं छोड़ती हैं, है ना। और जब वो बुजुर्ग हो जाते हैं, उनके हाथ पैर काम करना बंद कर देते हैं ना, और तब बहुएं उनके साथ गलत व्यवहार करते हैं, तो पता है समाज के लोग क्या कहते हैं कि इसकी बहू ऐसे करती है, ऐसे करती है। लेकिन जब वो अपनी बहुओं के प्राण ले रही होती है ना, तब कोई नहीं बचाने आता, ना देखने आता, ना सही को सही और गलत को। जैसे ही बुजुर्ग अवस्था ऐसी होती है कि हाथ पैर काम नहीं करते, तब बेटों को भी पता है क्या लगता है कि अरे आ, मतलब दुनिया क्या कहेगी, इसके डर से उस, तो फिर उनकी सेवा लोक डर से ही करी जाती है, प्रेम नहीं हो, हो सकता उन रिश्तों में कभी भी, पर फिर भी समाज के उससे हम कर ही लेते हैं सेवा। एक एक बार मुझे मालूम होता है कि यह शिरीष एक अवधूत अद्भुत अवधूत है। एक एक बार मुझे मालूम होता है कि शिरीष एक अद्भुत अवधूत है। दुख हो या सुख, वह हार नहीं मानता। न ऊधो का लेना, न माधो का देना। जब धरती और आसमान जलते रहते हैं, तब भी यह हजरत न जाने कहाँ से अपना रस खींचते रहते हैं। मौज में आठों याम मस्त रहते हैं, जैसे योगी मस्त रहता है। एक वनस्पति शास्त्री ने मुझे बताया कि यह उस श्रेणी का पेड़ है जो वायुमंडल से अपना रस खींचता है। जरूर खींचता होगा, नहीं तो भयंकर लू के समय इतने कोमल तंतुजाल और ऐसे सुकुमार केसर को कैसे उगा सकता था। अवधूतों के मुख से ही संसार की सबसे सरस रचनाएं निकली हैं। कबीर बहुत कुछ इस शिरीष के समान ही थे, मस्त और बेपरवाह, पर सरस और मादक। कालिदास भी जरूर अनासक्त योगी रहे होंगे। शिरीष के फूल फकड़ाना मस्ती से ही उपज सकते हैं और मेघदूत का काव्य भी उसी प्रकार के अनासक्त, अनाविल, उन्मुक्त हृदय में उमड़ सकता है। जो प्रेमी अनास, जो कवि अनासक्त नहीं रह सकता, जो फक्कड़ नहीं बन सका, जो किए कराए का लेखा जोखा मिलाने में ही उलझ गया, वह भी क्या कवि है। कहते हैं ना, कर, कहते हैं कि कर्नाट राज की प्रिया विज्जिका देवी ने गर्वपूर्वक कहा था कि एक कवि ब्रह्मा थे, दूसरे वाल्मीकि और तीसरे व्यास। एक ने वेदों को दिया, दूसरे ने रामायण को और तीसरे ने महाभारत को। इसके अतिरिक्त यदि कोई और कवि दावा करे, कवि होने का दावा करे, तो मैं कर्नाट राज की प्यारी रानी उसके सिर पर अपना बायां चरण रखती हूँ। तेषां मुर्गिने ददामी वाम चरणम कर्नाट वाम चरणाट कर्नाट राजप्रिया। मैं जानती हूँ कि इस उपालंब से दुनिया का कोई कवि हारा नहीं है, पर इसका मतलब यह नहीं कि कोई लजाया नहीं तो उसे डांटा भी ना जाए। पर मैं कहता हूँ कवि बनना है मेरे दोस्तों तो फक्कड़ बनो, शिरीष की मस्ती की ओर देखो। लेकिन अनुभव ने मुझे बताया है कि कोई किसी की सुनता नहीं, मरने दो। आगे क्या लिखते हैं Hzariprsad dwevedi के मरने दो सबको। चार तुकबंदी क्या कर ली कि सबको आज के जमाने में कवि बनना है, सब कवि समझने लगते हैं। कालिदास वजन ठीक रख सकते थे क्योंकि वे अनासक्त योगी की प्रग, स्थिर प्रज्ञता और विदग्ध प्रेमी का हृदय पा चुके थे। विदग्ध प्रेमी कौन क्यों थे कालिदास? इसके लिए मोहन राकेश का एक नाटक है आषाढ़ का एक दिन, उसको पढ़िएगा आप। कालिदास और मल्लिका की प्रेम कथा है, पढ़ नहीं सकते सुनिएगा हिंदी बुकशाला पर। मोहन राकेश मोहन के निबंधों की अलग से प्लेलिस्ट बनी है, उसमें आपको लहरों के राजहंस, आपके आषाढ़ का एक दिन आधे अधूरे सभी मिल जाएंगे। कवि होने से क्या होता है? मैं भी छंद बना लेता हूँ, जोड़ लेता हूँ, और कालिदास भी छंद बना लेते थे, तुक भी जोड़ ही सकते होंगे, इसीलिए हम दोनों एक श्रेणी के तो नहीं हो जाते। पुराने सहृदय ने किसी ऐसे ही दावेदार को फटकारते हुए कहा था, वयमपि कवय कवय कवयस्ते कालिदासाद्या। मैं तो मुग्ध और विस्मय विमूढ़ होकर कालिदास के एक एक श्लोक को देखकर हैरान रह जाता हूँ।
अब इस शिरीष के फूल का ही उदाहरण लीजिए। शकुंतला बहुत सुंदर थी। सुंदर क्या होने से कोई हो जाता है? देखना चाहिए कि कितने सुंदर हृदय से वह सौंदर्य डुबकी लगाकर निकला है। शकुंतला कालिदास के हृदय से निकली थी। विधाता की ओर से कोई कार्पण्य नहीं था, कवि की ओर से भी नहीं था। राजा दुष्यंत भी अच्छे भली प्रेमी थे। उन्होंने शकुंतला का एक चित्र बनाया था, लेकिन रह रहकर उनका मन खींच उठता था। ओह, कहीं ना कहीं कुछ छूट गया है। बड़ी देर बाद उन्हें समझ में आया, शकुंतला के कानों में वे उस शिरीष पुष्प को देना भूल गए हैं जिसके केसर गंड स्थल तक लटके हुए थे और रह गया है शरद चंद्र की किरणों के समान कोमल और शुभ्र मृणाल का हार। कालिदास सौंदर्य के बाह्य आवरण को भेद कर उसके भीतर तक पहुँच सकते थे। दुख हो कि सुख, वे अपना भावरस उस अनासक्त कृपिबल की भांति खींच लेते थे जो निर्दलित क्षुदंड से रस निकाल लेता है। कालिदास महान थे क्योंकि वे अनासक्त रह सकते थे। कुछ इसी श्रेणी की अनासक्ति आधुनिक हिंदी कवि सुमित्रा नंदन पंत में है। कविवर रविंद्रनाथ में भी यह अनासक्ति थी। एक जगह उन्होंने लिखा, राजोद्यान का सिंह द्वार कितना ही अवरभेदी क्यों ना हो, कि उसकी शिल्पकला कितनी ही सुंदर क्यों ना हो, वह यह नहीं कह सकता कि हम में आकर ही रास्ता समाप्त हो गया। असल गंतव्य स्थान उसे अतिक्रम करने के बाद ही आता है, यह बताना उसका कर्तव्य है। फूल हो या पेड़, वह अपने आप में समाप्त नहीं है, वह किसी अन्य वस्तु को दिखाने के लिए उठी हुई उंगली है, वह इशारा है। अब आप समझिए शिरीष के फूल के माध्यम से क्या कहना चाहते हैं हजारीप्रसाद द्विवेदी। अब आप इसे राजोद्यान का सिंह द्वार किसे समझ सकते हैं? आपकी जो नौकरी जिसकी आप तैयारी कर रहे हो, तो ये आपके जीवन में अंत नहीं होना चाहिए। बहुत से लोग आलसी हो जाते हैं नौकरी के पाने के बाद, लेकिन अगर आप इसको प्रारंभ माने तो ये सुंदर सिंह द्वार के समान है, उसके प्रवेश द्वार के समान है, जिसमें प्रवेश करके फिर आप बहुत सुंदर जीवन जी सकते हो, समाज के लिए कुछ कर सकते हो। अच्छा, शिरीष तरु सचमुच पक्के अवधूत की भांति मेरे मन में ऐसी तरंगें जगा देता है जो ऊपर की ओर उठती रहती हैं। इस चिलकती धूप में इतना सरस वह कैसे बना रहता है? क्या ये बाह्य परिवर्तन, धूप, वर्षा, आंधी, लू अपने आप में सत्य नहीं है? हमारे देश के ऊपर से जो यह मारकाट, अग्निदाह, लूटपाट, खून खच्चर का बवंडर बह गया है, उसके भीतर भी क्या स्थिर रहा जा सकता है? शिरीष रह सका है, अपने देश का एक बूढ़ा रह सका था। मेरा क्यों मेरा मन पूछता है कि ऐसा क्यों संभव हुआ? क्योंकि शिरीष भी अवधूत है। शिरीष वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और इतना कठोर है। गांधी भी वायुमंडल से रस खींचकर इतना कोमल और कठोर हो सका था। मैं जब जब शिरीष की ओर देखता हूँ तब तब हूक उठती है, हाय वह अवधूत आज कहाँ है।